वोड़ोगोड वेलकम फिल्म भारत को छोड़ा है वेलफाइस उस दिन तो मैं चुप था लेकिन आज मैं बोलूगा वेलफाइस बहुत सारी हिरोईंस है जिनकी यूनो शादी होने वाली रहती है इंगेजमेंट होने वाली रहती है लेकिन एक बॉलीवड कमिटमेंट को छोड़ देना जास बिकॉज अन इंगेजमेंट इस नौट कूल यह एक अन प्रोफेशनालिजम की बहुत बड़ी सीमा है क्योंकि प्रियंका छोप्रा ने पार कर लिए और इसके लिए अट लिए मेरे नोट बुक्स में तो कोई माफी लिखी नहीं बहुत सारे चोड़ी के लिए उनको छोड़ने के बाद बहुत सारी प्रॉब्लम जाती है वह तो मैं शुक्रियादा करना चाहता हूं कट्रियरा का जी का जो अलिया अलिया बाए जफर है जिन्होंने लास्ट मोमेंट पर भारत जैसे बड़ी है मान लिया हो लोगों ने अब उन्चे काम निकालते है नहीं लेकिन यहां पर जो बात प्रियंका चोपड़ा के सामने आई है वह बहुत ही शरम सार है बहुत ही निंदनी है यह अगर यह बात सच है जो कि यह है तो गाइज लिट्रिली स्पीकिंग इस वेरी अन प्रोफेशनल अभी खबर आ रही है कि सल्मान खान की फिल्म को रिजेक्ट करने के बाद प्रियंका चोपड़ा एक बहुत बड़ी हॉलिवुड मूवी कर रही है जो कि क्रिस प्रैट के साथ है अब क्रिस प्रैट कौन है हम लोग मशूर है क्रिस पैट इन्हों स्टार लॉर्ड बने थे इन्फिनिटी वर में जहांके जहां पर इन्होंने गमोरा के प्यार में थैनो चेजिक बखवास कर देखें इन्फिनिटी ओर इन्वार के थे उन्होंने प्रियंका छोपड़ा ने यह फिल्म को छोड़ कर और मुझे लगता है कि इस बॉलिवुड के फैन्स तो उन्हें माफ नहीं करेंगे उनकी इजद बनी थी आज देशी गल बहुत लोग पूर रहे हैं कि जब उन्हें ऑसकर में गए तो पूरे हिंदूस्तान ने उनके सम्मान किया था जब उन्हें क्वांटिको की थी पूरे भारत प्रकट की थी लेकिन सल्मान खान की फिल्म छोड़ना वह भी इस दौर पे जहां पर फिल्म शुरू हो चुकी थी उन्प्रोफेशनालिसम एट इस एक्टिंग करके दिखाना अलियःपपाज अपर है इस मैं इस बाक इन एक्टिंगर अभी जिंदा है ऑक गाईस माफी चाहता हूं कल से को विडियो नहीं दाला विकास जी जाला विकास चेंग ए लोकेशन मेरे पुआने सुस्क्राइबर सुप्राइबर सुक्य होंग पीजिए